तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे खगोलीय दूरदर्शी यानी कि एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप के बारे में। ये जो खगोलीय दूरदर्शी है, नाम से ही हमको समझ में आ रहा है कि ये खगोलीय पिंडों के अध्ययन में काम आती है और इस खगोलीय दूरदर्शी में दो लेंस लगे होते हैं। यदि इस खगोलीय दूरदर्शी में दो लेंस लगे हैं तो ये किस प्रकार का टेलीस्कोप होगा? लेंस में अपवर्तन की घटना होती है, इसलिए जो खगोलीय दूरदर्शी जिसमें कि ये दो प्रकार, दो उत्तल लेंस लगे हुए हमको नज़र आ रहे हैं, ये खगोलीय दूरदर्शी एक रिफ्रैक्टिंग टाइप टेलीस्कोप है। इसमें प्रकाश की अपवर्तन की घटना होगी। यहाँ पर हम चित्र को देखें तो यहाँ आप हमको ये दो लेंस नज़र आ रही हैं, दोनों ही उत्तल लेंस हैं। साथ साथ ये दोनों लेंस को एक्सियल हैं, यानी कि इनके अक्ष एक ही हैं। अब जिस लेंस के सामने वस्तु रखी होगी, मतलब जहाँ से वस्तु की किरणें आ रही होंगी, उस लेंस को हम कहते हैं ऑब्जेक्टिव लेंस यानी कि अभिदृश्यक लेंस। और दूसरा लेंस जिसके सामने हम अपनी आंखें रखेंगे और वस्तु का फाइनल प्रतिबिंब देखेंगे, उस लेंस को हम कहते हैं आईपीस लेंस यानी कि नेत्रिका लेंस। तो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए हम ओ से दर्शाएंगे उसके प्रकाशिक केंद्र को, और नेत्रिका लेंस यानी कि आईपीस लेंस के प्रकाशिक केंद्र को ई से दर्शाएंगे। अब ये जो चित्र बनेगा इसको भी हम दो स्थिति में बनाएंगे। पहला तो जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने, दूसरा जब प्रतिबिंब अनंत पर बने। तो हम पहले तो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनने वाले प्रतिबिंब के लिए टेलीस्कोप की संरचना देखते हैं। मान लीजिए यहाँ पर एस्ट्रोनॉमिकल किसी वस्तु को हम देख रहे हैं, कोई खगोलीय पिंड को हम देख रहे हैं जिसे हम ए बी से दर्शा रहे हैं। अब ये खगोलीय पिंड बहुत दूर में है, तो इससे आने वाली सारी प्रकाश किरणें एक दूसरे के समांतर होंगी और इस पहले लेंस यानी कि अभि अभिदृश्यक लेंस से अपवर्तन के पश्चात ये अभिदृश्यक लेंस के फोकस तल पर जाकर प्रतिबिंब का निर्माण करेंगी और ये प्रतिबिंब वास्तविक बनेगा और उल्टा होगा। तो सबसे पहले हम एक ए बी वस्तु लेते हैं, एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट लेते हैं, उसे समांतर आती हुई किरणों को देखते हैं। अब ये जो एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट है ये इस लेंस के साथ अंतरित कोण बनाएगा अल्फा। वस्तु के द्वारा बने अंतरित कोण को हम अल्फा से दर्शाते हैं और प्रतिबिंब, अंतिम जो प्रतिबिंब बनेगा उसके अंतरित कोण को बीटा से दर्शाएंगे। यहाँ पर बनेगा अल्फा कोण इस मुख्य अक्ष के साथ। अब ये किरणें अपवर्तन के पश्चात इस ऑब्जेक्टिव लेंस के फोकस तल पर जाकर मिलेंगी, यानी कि ये जो दूरी होगी इस लेंस के प्रतिबिंब की, ये इसकी फोकस दूरी के बराबर होगी, जिसे हम दर्शाएंगे एफ ओ से। और यहाँ पर वास्तविक उल्टे प्रतिबिंब का निर्माण होगा जिसे हम ए वन बी वन से दर्शा रहे हैं।
अब जो दूसरा लेंस है वो इस प्रकार रखा जाएगा या फिर हम उसको इस प्रकार एडजस्ट करते हैं। आपने देखा होगा कि जब हम दूरबीन से, दूरदर्शी से काम करते हैं तो एडजस्टमेंट करते हैं, मतलब दोनों लेंस की दूरी को हम एडजस्ट करते हैं, जिसको हम लेंस का समायोजन कहते हैं या फिर दूरबीन का समायोजन कहते हैं। इसके आधार पर ही प्रतिबिंब का निर्माण अलग-अलग स्थिति में होता है। तो यहाँ पर ये जो दूसरा वाला आईपीस लेंस है वो इतनी दूरी पे रखा जाएगा कि जो पहले वाले ऑब्जेक्टिव लेंस का प्रतिबिंब हो वो इस आईपीस लेंस की फोकस बिंदु और इसके प्रकाश केंद्र के बीच में बने, क्योंकि हम जानते हैं कि उत्तल लेंस में यदि वस्तु प्रकाश केंद्र और फोकस के बीच में रखी गई हो तो उसका प्रतिबिंब बड़ा और आभासी और सीधा बनता है। तो यहाँ पर मान लीजिए कि इसकी फोकस दूरी एफ ई है, तो ये जो प्रतिबिंब पहले वाले लेंस ऑब्जेक्टिव लेंस का बन रहा है ये फोकस एफ ई और इस प्रकाश केंद्र के कहीं बीच में स्थित होगा। अब इससे जो किरणें प्रकाश केंद्र से गुजरेगी वो सीधे निकल जाएगी। जो दूसरी वाली किरण इस मुख्य अक्ष के समांतर होगी वो हम देखेंगे कि कुछ कोण बनाती हुई आगे निकल जाएगी और वो कहाँ से गुजरेगी, वो इस आईपीस लेंस के फोकस से गुजरती हुई आगे निकलेगी। अब ये दोनों किरणों के बीच की दूरी तो लगातार बढ़ती जा रही है अपवर्तन के पश्चात, तो यहाँ पर बनेगा आभासी प्रतिबिंब और ये जो दो किरणें अपवर्तन के पश्चात आगे जा रही हैं वो ऐसे प्रतीत होंगी जैसे कि वो इस बिंदु से आगे जा रही हों, यानी कि यहाँ पर एक आभासी प्रतिबिंब का निर्माण होगा जिसको हम ए टू बी टू से दर्शाएंगे। और ये आभासी प्रतिबिंब इस वस्तु, मतलब अब जो ए वन बी वन है वो लेंस ई के लिए, इस आईपीस लेंस के लिए वर्चुअल ऑब्जेक्ट यानी कि वस्तु की तरह काम करेगी। तो अब जो इसका प्रतिबिंब बनेगा ए वन बी वन का, जिसको हम ए टू बी टू से दर्शा रहे हैं, वो इस वस्तु की तुलना में बड़ा बनेगा, आवर्धित बनेगा। तो इस प्रकार, अ, टेलीस्कोप के द्वारा जो प्रतिबिंब बनेगा वो, अ, वस्तु की तुलना में उल्टा होगा और वो बड़ा दिखाई देगा, क्योंकि यहाँ पर हम देखें तो उसका दर्शन कोण यानी कि इस आईपीस लेंस पे, अ, बनाया गया अंतरित कोण का मान बढ़ जाएगा। यहाँ पर हम देखें तो इस प्रतिबिंब के द्वारा अंतरित कोण, इसको हम दर्शाएंगे बीटा से, और देख सकते हैं कि बीटा का मान अल्फा की तुलना में अधिक है। यहाँ पर जो दो लेंस हमने लिए हैं, एक ये दोनों ही तो उत्तल लेंस थे, ये दोनों ही कोएक्सियल थे, फर्क इनकी फोकस दूरी का है। जो ऑब्जेक्टिव लेंस की फोकस दूरी है वो अधिक होगी और उसका अपर्चर भी अधिक होगा।
वहीं यदि हम आईपीस लेंस को देखें तो इसकी फोकस दूरी भी कम होगी और इसका अपर्चर भी कम होगा। आपने देखा होगा दूरबीन को कि सामने वाला लेंस बड़ा रहता है और जो लेंस आंखों के पास रहता है वो छोटा रहता है। तो यहाँ पर भी इसी प्रकार हम इस टेलीस्कोप के कंस्ट्रक्शन को देखें। यहाँ पर प्रतिबिंब कहाँ बना था? स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी। इसलिए जो आईपीस लेंस ई है वहाँ से प्रतिबिंब की दूरी को हम दर्शाएंगे डी से। और ये जो ए वन बी वन यहाँ पर हमने लिया है, ये तो इस खगोलीय पिंड का प्रतिबिंब था जो पहले वाले लेंस से बना था, यानी कि ऑब्जेक्टिव लेंस से। लेकिन जब इसी को दूसरे वाले लेंस यानी आईपीस लेंस के लिए देखें तो ये वर्चुअल ऑब्जेक्ट की तरह कार्य करेगा। इसलिए आईपीस लेंस के लिए हम इसको वस्तु की दूरी मान सकते हैं, इसलिए इसको हम दर्शाएंगे यू ई से। और जो फाइनल प्रतिबिंब बना है ए टू बी टू, ये आईपीस लेंस से कितनी दूरी पर होगा? स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर, इसलिए इसे हम दर्शाएंगे डी से। अब इस टेलीस्कोप की संरचना को हम उस स्थिति में भी समझते हैं जहां पर प्रतिबिंब का निर्माण अनंत पे हो। इसके लिए ये तो सारा चीज सेम ही रहेगा। जो हमने दो उत्तल लेंस लिए हैं ये दोनों ही कोएक्सियल होंगे, सारा चीज सेम है, बट फर्क कहाँ पर होगा? इन दोनों लेंस को कुछ इस प्रकार एडजस्ट किया जाएगा कि जो पहले वाले लेंस से इस खगोलीय पिंड का प्रतिबिंब बने वो दूसरे वाले लेंस की फोकस दूरी पर बने। और हम जानते हैं कि एक उत्तल लेंस पे जब किसी वस्तु को उसके फोकस पे रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब अनंत पर बनता है और ये प्रतिबिंब वास्तविक होता है। तो इसी कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए हम इन दोनों लेंसों के बीच में एडजस्टमेंट करेंगे, समायोजन करेंगे। अब इसका रे डायग्राम हम देखते हैं। जो वस्तु से समांतर किरणें आ रही थी, जो कि इस मुख्य अक्ष के साथ, इस ऑब्जेक्टिव लेंस के साथ अल्फा कोण बनाई हुई थी, यानी कि वस्तु का अंतरित कोण अल्फा से दर्शाया जा रहा है। अब यहाँ पर ये सारी किरणें इस पहले वाले लेंस, ऑब्जेक्टिव लेंस से अपवर्तन के पश्चात इसके फोकस तल पर मिलेंगी, जिस दूरी को हम एफ ओ से दर्शा रहे हैं, यानी कि ये ऑब्जेक्टिव लेंस की फोकस दूरी होगी। और यही बिंदु, यही स्थिति इस आईपीस लेंस की फोकस दूरी के बराबर भी होगी और ये दर्शाया जाएगा, इस दूरी को हम दर्शाएंगे एफ ई से।
अब ये जो फोकस दूरी पर रखा गया वस्तु है, या बोल सकते हैं कि पहले वाले लेंस का जो प्रतिबिंब है वो दूसरे वाले लेंस आई पीस लेंस के लिए वस्तु की तरह एक वर्चुअल ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा, जिसका प्रतिबिंब फाइनल बनेगा। तो हम इससे निकलने वाली एक किरण लेंगे जो प्रकाश केंद्र से जा रही है, ये सीधे सीधे आगे बढ़ जाएगी, और इससे निकलने वाली मुख्य अक्ष के समांतर जो किरण होगी वो इसके फोकस से गुजरती हुई आगे बढ़ जाएंगी। अब इन दोनों किरणों को हम देखें तो ये दोनों किरणें एक दूसरे के समांतर हैं, तो ये मानकर चलते हैं कि ये अनंत पर एक दूसरे को कट करेंगी। तो जब हम इसको पीछे की ओर बढ़ाते हैं या फिर ऐसा देखते हैं कि ये किरणें कहाँ से आती हुई प्रतीत हो रही हैं, वहीं पर प्रतिबिंब का निर्माण होगा, यानी कि अनंत पर प्रतिबिंब का निर्माण होगा। और इस स्थिति में प्रतिबिंब द्वारा इस आई पीस लेंस में बनाया हुआ अंतरित कोण, इसको हम दर्शाते हैं बीटा से। और यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि जो बीटा का मान है वो अल्फा के मान से अधिक होगा, यानी कि जो प्रतिबिंब बनेगा वो आवर्धित होगा। अब हम दोनों ही स्थितियों में इस टेलीस्कोप की आवर्धन क्षमता ज्ञात करेंगे और हम जानते हैं कि मैग्निफिकेशन यानी कि आवर्धन क्षमता का फॉर्मूला होता है m बराबर प्रतिबिंब द्वारा बनाया गया अंतरित कोण अपॉन वस्तु द्वारा बनाया गया अंतरित कोण। तो m बराबर हो जाएगा बीटा अपॉन अल्फा। चूँकि ये दोनों का मान बहुत ही कम है इसलिए हम बीटा और अल्फा के स्थान पर tan beta और tan alpha लिख सकते हैं और इसे हम दे देंगे समीकरण एक। अब हम त्रिभुज A1 O B1 को देखें, यहाँ पर हमको प्राप्त होगा tan alpha का मान, क्योंकि हम देख रहे हैं कि वस्तु द्वारा बनाया गया अंतरित कोण अल्फा है तो इससे वर्टिकली अपोजिट एंगल वो भी अल्फा होगा। तो यहाँ से tan alpha बराबर हो जाएगा A1 B1 upon O B one, यानी कि लंब बटे आधार। वैसे ही हम दूसरा त्रिभुज देखें A1 E B one, इस त्रिभुज में tan beta बराबर होगा A1 B1 upon E B one. अब दोनों ही मान हमारे पास मौजूद हैं, इसे हम मैग्निफिकेशन में रख देते हैं, यानी कि समीकरण एक में। तो m बराबर मिलेगा A1 B1 upon E B one upon में A1 B1 upon O B one. यहाँ से A1 B1 A1 B1 दोनों न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से कट जाएंगे और फाइनली हमें मिलेगा m बराबर O B one upon E B one. इसको हम दे देते हैं समीकरण दो।
और इनके मान रखने पर हमें प्राप्त हो जाएगा मैग्निफिकेशन। अब चित्र को हम ध्यान से देखें तो ओ बी वन ये है ऑब्जेक्टिव लेंस की फोकस दूरी और इसे हम दर्शाएंगे एफ ओ से। और वहीं हम ई बी वन को देखें तो ये है आई पीस लेंस के लिए वस्तु की दूरी, तो हम इसे दर्शाएंगे यू ई से। पर चिन्ह परिपाटी का यदि इस्तेमाल करें तो यहाँ पर हम लिखेंगे माइनस यू ई। तो इस प्रकार मैग्निफिकेशन m बराबर हो जाएगा F O upon minus U E और लिख सकते हैं m बराबर minus F O upon U E. ये है समीकरण तीन। अब इस मैग्निफिकेशन को हम दो अलग-अलग स्थिति में ज्ञात करेंगे, जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर हो और जब प्रतिबिंब अनंत पर हो। तो पहली स्थिति जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने, उस कंडीशन में हम जानते हैं लेंस फॉर्मूले के अनुसार one upon F equal to होता है one upon V minus one upon U. अब यहाँ पर एफ यानी कि आई पीस लेंस की फोकस दूरी, तो हम एफ बराबर लिखेंगे एफ ई, वी बराबर लिखेंगे माइनस डी, क्योंकि प्रतिबिंब कहाँ बनना है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर, और वस्तु कहाँ पर होगा, वस्तु की दूरी को हम दर्शाते हैं यू ई से, इसको हम लिखेंगे माइनस यू ई। अब ये सारे मान हम समीकरण में रख देते हैं तो हमें मिलेगा one upon F E equal to one upon minus D minus one upon minus U E. अब ये माइनस यू ई और ये माइनस मिलके तो प्लस हो जाएंगे, तो नेक्स्ट समीकरण हमको प्राप्त होगा one upon F E equal to one upon minus D plus one upon U E. अब पक्षांतर कर देते हैं हम, ये, अ, माइनस वन अपॉन डी को यदि हम दूसरे पक्ष में ले जाए तो ये प्लस हो जाएगा, तो यहाँ हमें मिलेगा one upon U E equal to one upon F E plus one upon D. यहाँ से हमें वन अपॉन यू ई का मान प्राप्त हो गया है। इसको मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले यानी कि समीकरण तीन में रखते हैं। समीकरण तीन में मान रखने पर हमें मिलेगा m बराबर माइनस एफ ओ और इस यू ई के स्थान पर हम लिखेंगे one upon F E plus one upon D, क्योंकि ये हमें प्राप्त हो चुका है वन अपॉन यू ई का मान। तो यहाँ से m बराबर होगा minus F O upon F E, यहाँ एफ ई हमने कॉमन ले लिया है तो ब्रैकेट के अंदर बचेगा one plus F E upon D. ये है मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला।
जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने। और इस कंडीशन में जिस प्रकार मैंने आपको पहले ही बताया था कि हम दोनों लेंस के बीच की दूरी को समायोजन करते हैं, समायोजित करते हैं ताकि प्रतिबिंब अलग-अलग स्थिति पे बन सके। तो इस कंडीशन में नली की लंबाई यानी कि टेलीस्कोप की लंबाई कितनी होनी चाहिए, इन दोनों लेंस के बीच की दूरी कितनी होनी चाहिए। तो चित्र अनुसार हमको क्या दिख रहा है कि लेंथ ऑफ पाइप, इस नली की लंबाई ओ ई होनी चाहिए, यानी कि दोनों लेंस के बीच की दूरी। ये ओ ई बराबर कितना होगा, ये O B one plus E B one के बराबर होगा। ओ बी वन का मान कितना है एफ ओ और ई बी वन का मान कितना है यू ई। तो यहाँ पर इस पाइप की लंबाई एल बराबर होगी F O plus U E. इन सारे वैल्यूज़ को आप याद रखिए क्योंकि ये एक नंबर के क्वेश्चन में एग्जाम में आता है या फिर इस पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी एग्जाम में आते हैं, जहाँ पर नली की लंबाई कितनी होगी ये हमको ज्ञात करनी होती है। तो ये इस कंडीशन में नली की लंबाई F O plus U E होगी। अब हम दूसरी कंडीशन को देखते हैं जहाँ पर प्रतिबिंब अनंत पर बन रहा हो। तो ये चित्र हमने तो पहले ही देखा था कि जब प्रतिबिंब अनंत पर होगा तो ये स्थिति होगी। यहाँ पर हम देखें तो प्रतिबिंब तो अनंत पे बन रहा है, यानी कि आप v बराबर लिखेंगे अनंत। वस्तु उस स्थिति में कहाँ पे रखी जानी चाहिए? ये जो वस्तु है वो आई पीस लेंस की फोकस दूरी पे रखी जानी चाहिए। तो यू ई बराबर लिखेंगे हम एफ ई। तो इस कंडीशन में समीकरण तीन से हम देखें तो मैग्निफिकेशन m बराबर मिलेगा minus F O upon F E. और इस कंडीशन में जो टेलीस्कोप की लंबाई है, दोनों लेंसों के बीच की दूरी L बराबर होगी ओ ई और ओ ई का मान इस स्थिति में होगा F O plus F E. इन दोनों ही स्थितियों में यदि हम मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला देखें तो मैग्निफिकेशन अधिक होने के लिए दो चीज़ें आवश्यक हैं। पहला, एफ ओ का मान अधिक होना चाहिए, यानी कि जो अभिदृश्यक लेंस है उसकी फोकस दूरी अधिक होनी चाहिए, और दूसरा एफ ई का मान कम होना चाहिए, यानी कि जो आई पीस लेंस है उसकी फोकस दूरी कम होनी चाहिए। इस पूरे डेरिवेशन में एक चीज़ ध्यान देने वाली ये है कि हमने मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला दो स्थितियों में निकाला है, जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पे बन रहा हो और जब प्रतिबिंब अनंत पर बन रहा हो। हमने यही डेरिवेशन, ऐसे ही डेरिवेशन सूक्ष्मदर्शी के लिए भी निकाला और दूरदर्शी के लिए भी निकाला। तो ये दोनों स्थिति में फर्क क्या होता है?
जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनता है तो उस समय जो प्रतिबिंब का आकार होता है वो सबसे बड़ा होता है। उस समय हम देखें तो हम इस प्रकार सूक्ष्मदर्शी या फिर दूरदर्शी को समायोजित करते हैं कि आंखों पर तनाव अधिक पड़ता है। मतलब उस स्पष्ट प्रतिबिंब को जब हम देखने की कोशिश करते हैं तो आंखों पर तनाव अधिक पड़ता है। लेकिन जब प्रतिबिंब अनंत पर बन रहा हो, चाहे सूक्ष्मदर्शी हो चाहे दूरदर्शी हो, इस कंडीशन में आंखें शांत पोजीशन में रहती हैं। मतलब जो हमारी आंखों की लेंस होती है उस पर ज़्यादा तनाव नहीं पड़ता। और इसीलिए जब प्रतिबिंब अनंत पर बन रहा हो तो उस कंडीशन को हम साम्य समायोजन की स्थिति कहते हैं, मतलब नॉर्मल एडजस्टमेंट की स्थिति, जहां पर आंखों पर तनाव कम पड़ता है या बोल सकते हैं आंखों पर तनाव नहीं पड़ता है, जहां पर हम कह सकते हैं कि आंखों पर तनाव नहीं पड़ता है और आंखें शांत रहती हैं। अभी जब हमने दूरदर्शी के कंस्ट्रक्शन को देखा तो हमने ये भी जाना कि उसकी आवर्धन क्षमता को बढ़ाने के लिए एफ ई का मान कम होना चाहिए, यानी कि जो अब, अ, नेत्रिका लेंस है उसकी फोकस दूरी कम होनी चाहिए। और जब नेत्रिका लेंस की फोकस दूरी को कम करें तो ये लेंस मोटा हो जाता है, और जब किसी भी लेंस की मोटाई बढ़ जाती है तो उसमें कुछ डिफेक्ट्स उत्पन्न हो जाते हैं, जैसे कि वर्ण विपथन या फिर गोलीय विपथन। जब वर्ण विपथन का डिफेक्ट उत्पन्न होता है तो वहाँ पर अलग-अलग रंगों की फोकस दूरी अलग-अलग हो जाती है। हम जानते हैं कि श्वेत प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना है और इसमें सात रंग होंगे, तो जब लेंस से अपवर्तन होगा तो ये सारे रंग अलग-अलग फोकस दूरी पर मिलेंगे। इसीलिए एक ही वस्तु का प्रतिबिंब अलग-अलग रंग पर अलग-अलग दूरी पर दिखाई देता है। हालांकि ये दूरी बहुत अधिक नहीं होती, लेकिन उसके कारण जो वस्तु का प्रतिबिंब वो कैसे बन जाता है, रंगीन बन जाता है। वैसे ही दूसरे प्रकार का एक डिफेक्ट होता है जिसे हम लोग गोलीय विपथन कहते हैं। यदि हम देखें इस लेंस की अपर्चर की बात करें, इसकी वक्रता की बात करें हम, तो किनारों पे इसकी वक्रता अलग होती है, बीच पे इसकी वक्रता अलग होती है। इसलिए जो किरणें, अ, मुख्य अक्ष से दूर आती हैं उनका अपवर्तन अलग तरीके से होता है, और जो मुख्य अक्ष के पास आती हैं उनका अपवर्तन अलग तरीके से होता है, जिनके कारण ये किरणें अलग-अलग जगह पे कन्वर्ज हो जाती हैं और इसी कारण वस्तु का प्रतिबिंब अलग-अलग स्थान पर बनता है। तो इस विपथन के कारण, मतलब लेंस पे उत्पन्न हुए इस दो प्रकार के डिफेक्ट के कारण, गोलीय विपथन और वर्ण विपथन के कारण, हम देख सकते हैं एक ही वस्तु का प्रतिबिंब अलग-अलग जगह पर अलग-अलग रंग में बनता है। और इस डिफेक्ट को हटाने के लिए हम दूसरे प्रकार के टेलीस्कोप का इस्तेमाल करते हैं जिसमें कि लेंस के स्थान पर दर्पण रखा गया हो, सिर्फ लेंस से उत्पन्न होने वाले डिफेक्ट को रोकने के लिए।